नमस्कार दोस्तों, यूपीपीसीएस 2024 के प्रीलिम सेशन में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के लिए जो इंडियन गवर्नमेंट का स्टेप्स था, यानी जो भी पॉलिसीज या एक्ट बनाए थे, उसके संदर्भ में हम लोग 10 MCQs को डिस्कस किए। आज हम लोग ग्लोबल, ग्लोबली यानी कि कोई वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने क्या-क्या स्टेप लिया है एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के लिए, उससे रिलेटेड यहाँ पे 10 MCQs को डिस्कस करेंगे। और ख़ासकर यहाँ पे यूपीपीसीएस का जो भी पीवाईक्यू क्वेश्चन होगा इस टॉपिक से रिलेटेड, उसको हम लोग कवर करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा यहाँ पे शॉर्ट नोट देख लेते हैं कि ग्लोबली इन्वायरमेंट को कंजर्व करने के लिए क्या-क्या स्टेप उठाए गए हैं। देखो यहाँ पे एक समरी है, यदि इसको आप अच्छे से मेमोराइज कर लेंगे तो ज़्यादातर जो यूपीपीसीएस का क्वेश्चन है वो आराम से आप इसको कवर कर लेंगे, यदि इससे रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछते तो। देखो 1922 में बर्ड लाइफ इंटरनेशनल आया था, 1937 में वेटलैंड इंटरनेशनल आया था, 1961 में आपको world wild life fund of for nature आए थे, 1964 में आईयूसीएन आया था जो रेड डेटा बुक बनाता है, यूनेस्को आए थे 1972 में, 1973 में आपको साइट्स आए थे, 1976 में TRAFFIC the wild life trade monitoring network आया था, फिर 85 में वियना कन्वेंशन आए थे, ठीक है, जो ओजोन लेयर का प्रोटेक्शन करता है। फिर 87 में Montreal Protocol आया था, लेकिन ये जो लागू इसको 89 में किया गया था, ठीक है, ध्यान रखना। Montreal Protocol जो ओजोन डिप्लीशन, डिप्लीट, अ, के लिए रोकने के लिए आया था, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट 1989 में किया गया था, ठीक है। बेसल कन्वेंशन आए थे जो ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट जो हैजार्डस हमारी वेस्ट है उसको रोकने के लिए आए थे 1989 में। 1992 में नैरोबी में कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी हुआ था। फिर 1992 में भी ग्लोबल इन्वायरमेंट जो फैसिलिटी है, ठीक है, ये आए थे। Rio Earth Summit हुआ था। उन्नीस सौ चौरासी में आप देखोगे तो यूएन, सी सी डी, ठीक है, United Nation Convention to Combat Desertification आया था। क्योटो प्रोटोकॉल हमारे सत्तासी, संतानवे में आए थे। 2001 में स्टॉकहोम कन्वेंशन आया था। 2008 में यूएन रेड आया था प्रोग्राम। 2008 में ही ग्लोबल क्लाइमेट चेंज अलायंस बने थे। 2010 में ग्रीन क्लाइमेट फंड इस्टेब्लिश किया गया था। रियो 20 कॉन्फ्रेंस 2012 में आए थे। 2013 में मीनामाटा कन्वेंशनल मरकरी आया था। 2016 में किगाली अग्रीमेंट आए थे, ठीक है। तो ये सारे सीक्वेंस है, इससे रिलेटेड, इससे रिलेटेड और यदि आपको डिटेल, आ, जानने हैं तो कमेंट सेक्शन में इस लिंक को, जो नोट्स का लिंक है आपको दे दिया जाएगा, उसको आप पढ़ लीजिएगा। फिलहाल इससे रिलेटेड हम लोग यहाँ पे MCQs को डिस्कस करते हैं।
अब देखो, पहला यहाँ पे क्वेश्चन है यूपीपीसीएस 2019 में पूछा है। यहाँ पूछा है कि Limit to Growth का जो कॉन्सेप्ट है कब आया था। तो देखो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट जब से बात स्टार्ट हुआ है, आ, कब से बात स्टार्ट हुआ है, 1972 में, जब, जब क्लब ऑफ रोम का जो हमारा कॉन्फ्रेंस हुआ था उस समय Limit to Growth का कॉन्सेप्ट आया था, ठीक है, 1972 में। उसी के बाद से सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात चलने लगी है, ठीक है। तो 1972 में क्लब ऑफ रोम ने Limit to Growth दिया हुआ था यहाँ पे। उसमें बताया था कि यदि आप इन्वायरमेंट को अनदेखा करके यदि कोई भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ करते हैं तो एक लिमिट के बाद वो डेवलपमेंट आपका स्लो हो जाएगा या नेगेटिव में चला जाएगा। इसीलिए इन्वायरमेंट और सोसाइटी और इकोनॉमी तीनों को साथ-साथ यानी सस्टेनेबल वे में डेवलप कर, डेवलपमेंट करना पड़ेगा, तभी हम लॉन्ग रन तक डेवलपमेंट को जारी रख सकते हैं, ठीक है। एक क्लब ऑफ रोम का रिपोर्ट था Limit to Growth. तो वन का ए आंसर हो जाएगा, वन का ए आंसर हो जाएगा यहाँ पे। दूसरा UPPSC 2020 का यहाँ पे है, देखो यहाँ पे अरेंज करने के लिए बोल रहा है। Rio Earth Summit कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में, अभी देखे थे, ठीक है। यहाँ पे ब्रंटलैंड जो कमी-, कमीशन का रिपोर्ट था वो हमारा उन्नीस सौ सत्तासी में आया था। Montreal Protocol हम लोग देखे थे उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। और जो publication of, uh, Limit to Growth report है वो उन्नीस सौ बहत्तर में आया था, ठीक है। तो हमारा उन्नीस सौ बहत्तर में Limit to Growth आया था, सत्तासी में ब्रंटलैंड का रिपोर्ट आया था और नवासी में Montreal Protocol का इम्प्ली-, डिप्लीशन का इम्प्लीमेंट किया गया था। Rio Earth Summit उन्नीस सौ बानवे में आया था। इसके हिसाब से सबसे पहले आया था चौथा, ठीक है, चौथा, तो पहला आप हटा सकते हो। इसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर के बाद आप देखोगे तो, आ, Brundtland Commission का रिपोर्ट आया था दूसरा, चौथा के बाद दो, ठीक है, चौथा के बाद दो, तो हमारा यहाँ पे बी आंसर हो जाएगा। उसके बाद Montreal Protocol का इन्फॉर्मेस, Enforcement हुआ था, फिर आए थे Rio Earth Summit उन्नीस सौ बानवे, तो दो का हमारा बी यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है, दो का हमारा बी आंसर हो जाएगा। तीसरा देखो Agenda 21, ये भी हमारा Rio Earth Summit से ही निकला हुआ था Agenda 21। इसमें चार हमारे agreements हैं, ठीक है, चार agreements हैं इसमें। और Agenda 21 जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है उसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए यहाँ पे एक अग्रीमेंट था जिसमें चार हमारे अग्रीमेंट किए गए थे। चार अग्रीमेंट में आप देखोगे तो सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर फोकस किया गया था, रिसोर्स मैनेजमेंट पे, फिर जो मेजर ग्रुप का क्या रोल होगा और कैसे इम्प्लीमेंट किए जाएंगे, इस पे फोकस था, ठीक है। तो यहाँ पे चार हमारा अग्रीमेंट था, तीन का ए हमारा आंसर हो जाएगा। ये यूपी से 2014 का प्रश्न है।
फिर UPPSC 2021 में यहाँ पे Carbon Credit के बारे में पूछा है। तो Carbon Credit Kyoto Protocol जो 1997 में आया था क्योटो प्रोटोकॉल, उससे निकला हुआ था Carbon Credit का कॉन्सेप्ट, ठीक है। Carbon Credit का कॉन्सेप्ट क्योटो प्रोटोकॉल जो COP three, conference of party COP three जो हुआ था 1997 में, उससे हमारा निकला हुआ था। तो चार का हमारा बी आंसर हो जाएगा, चार का बी आंसर हो जाएगा। अब देखो UPSC 2011 का है यहाँ पे। अब Carbon Credit के बारे में फिर से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो Carbon Credit Kyoto Protocol ये निकला हुआ था, ये हमारा सही है, ठीक है। फिर Carbon Credit क्या करता है, अवार्ड करता है कंट्रीज़ को या ग्रुप को, किसी भी कंपनीज को, और ये हमारे Greenhouse गैस को इमिशन करने के लिए यहाँ पे कोटा दिया जाता है, ठीक है, ये भी हमारा सही है। और Carbon Credit के यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड के लिमिट को इंक्रीज होने से रोकता है, ये भी हमारा सही है। लेकिन यहाँ पे जो डी स्टेटमेंट दिया है, carbon credit traded at fixed price from time to time by United Nation Environmental, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई भी प्राइस यहाँ पे फिक्स नहीं किया गया है यूएनईपी के द्वारा। पाँच का हमारा डी आंसर हमारा सही हो जाएगा, ठीक है, पाँच का हमारा डी, यही हमारा गलत है। अब देखो UPSC 2016 का यहाँ पे क्वेश्चन है Greenhouse Gas Protocol, ठीक है, Greenhouse Gas Protocol के संदर्भ में, ठीक है। तो Greenhouse गैस जो हमारी प्रोटोकॉल है वो आपका आ, किसके द्वारा डेवलप किया गया था, world resource institute W R I के द्वारा यहाँ पे इसको डेवलप किया गया था। और Greenhouse Gas Protocol का मतलब था कि Greenhouse गैस क्या अंडरस्टैंडिंग होगा, कैसे इमिट होता है, ठीक है, उसको क्वांटिफाई कैसे करेंगे, कैसे हम मेजर करेंगे कितना ज़्यादा इमिशन हो रहा है और कैसे Greenhouse गैस का मेजर करेंगे, इसीलिए Greenhouse Gas Protocol आया था और वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट द्वारा डेवलप किया गया था। तो इसका आंसर आप देख सकते हो छः का डी हो, नहीं यहाँ पे देखो छः का हमारा क्या हो जाएगा, international government business, it is inter member country united eco friendly technology. छः का हमारा क्या हो जाएगा, international accounting tool for government business leader quantify, ए वाला ए हो जाएगा, ठीक है। ये क्या करता है, यहाँ पे क्वांटिफाई करता है, अंडरस्टैंडिंग करता है, मैनेज करता है Greenhouse गैस इमिशन का। तो छः का हमारा ए आंसर हो जाएगा, यहाँ पे छः का ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो सातवां यहाँ पे है Agenda 21 के संदर्भ में। तो Agenda 21 क्या है? जनरली सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए यहाँ पे ग्लोबल पार्टनरशिप की बात करता है, ठीक है। तो ये हमारा पहला सही है, लेकिन 2002 में ये ओरिजिन नहीं हुआ था, ये तो Rio Earth Summit में ही ओरिजिन हुआ था 1992 में, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा ए ओनली हो जाएगा, ठीक है। Agenda 21 का आंसर ए हो जाएगा, जिसमें चार अग्रीमेंट हमारे किए गए थे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड है, 1992 में आया था और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए हमारा इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन या सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की थी। फिर अब देखो 2018 में यूपीपीसीएस का एक क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि Green Peace International जो एक तरह से एनजीओ है और अर्थ को ग्रीन रखने की बात करता है, इन्वायरमेंटल को कंजर्व करने के लिए बात करता है, ठीक है, और इन्वायरमेंटल को हार्म पहुंचाने के लिए यदि कोई भी एक्टिविटीज़ हो रहे हैं तो वहाँ पे प्रोटेस्ट करता है Green Peace International. का हेडक्वार्टर नीदरलैंड के जो कैपिटल है, नीदरलैंड का जो कैपिटल है और एम एम एम्स्टर्डम, ठीक है, एम्स्टर्डम ये नीदरलैंड की कैपिटल है, यहाँ पे हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो आठ का हमारा ए आंसर हो गया, आठ का ए आंसर हो गया। अब देखो नवा है यहाँ पे यूपीपीसीएस 2014 का प्रश्न है। यहाँ पे पूछ रहा है कि Green Index किसके द्वारा डेवलप किया गया था, ठीक है, Green Index किसके द्वारा डेवलप किया गया था, इसके UNEP United Nation environmental जो प्रोग्राम है उसके द्वारा Green Index डेवलप किया गया है। और Green Index एसेस करता है कि हमारा इन्वायरमेंटल का कितना परफॉर्मेंस है, कोई भी एक्टिविटीज़ करना है तो क्या परफॉर्मेंस है, और ये हमारा यूएनईपी के द्वारा डेवलप किया गया था। नौ का ए आंसर हो जाएगा, नौ का। अब देखो UPSC 2014 में ग्लोबल इन्वायरमेंटल फैसिलिटीज़ की बात कर रहा है, ठीक है। तो ग्लोबल इन्वायरमेंटल फैसिलिटी एक तरह से ये फाइनेंस का काम करता है, ठीक है, ये फाइनेंसिंग का काम करता है और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि उन्नीस सौ बानवे में इस्टेब्लिश हुआ था सीबीडी और यूएनएफसीसी के अंतर्गत, ठीक है। सीबीडी का मतलब है यहाँ पे कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी और यूएनएफसीसी का मतलब है यहाँ पे United Nation Framework Convention on Climate Change. इसका आंसर हमारा ए हो जाएगा, इसका आंसर ए हो जाएगा। ये रहा दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस किए कि ग्लोबली हमने इन्वायरमेंट के इन्वायरमेंट को कंजर्व करने के लिए क्या-क्या पॉलिसीज़ अपनाए हुए हैं, उसके संदर्भ में हम लोग MCQs को यहाँ पे डिस्कस किए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.